Hello friends, welcome to Knowledge Hub. अंजीर के फायदे। अंजीर एक अत्यंत स्वादिष्ट फल होता है। अंजीर को गुणों की खान माना जाता है। इसका स्वाद सूख जाने के बाद और अधिक बढ़ जाता है। अंजीर में कैल्शियम, तांबा, iron, chlorine, sulphur, phosphorus, vitamin A, B और सी, सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, मैंगनीज जैसे खनिज तत्व पर्याप्त मात्रा में होते हैं। अंजीर का उपयोग कई प्रकार की स्वास्थ्य समस्याओं को दूर करने में किया जाता है। अंजीर में लगभग 28% से अधिक फाइबर पाया जाता है। फाइबर की अधिक मात्रा होने के कारण अंजीर का उपयोग पाचन तंत्र को मजबूत बनाने के लिए किया जाता है। रोजाना पाँच छः अंजीर को उसके टुकड़े करके ढाई सौ मिलीलीटर पानी में भिगो दें। सुबह उस पानी को उबाल कर आधा कर दें और इसे पी जाएं। पीने के बाद अंजीर चबाकर खाएं। थोड़े ही दिनों में कब्ज दूर होकर पाचन शक्ति मजबूत होगी। तीन चार पक्के अंजीर दूध में उबालकर रात्रि में सोने से पूर्व खाएं और ऊपर से उसी दूध का सेवन करें। इससे कब्ज में लाभ होता है। सूखे अंजीर में ओमेगा थ्री और फिनोल के साथ साथ ओमेगा सिक्स फैटी एसिड भी होता है, जो दिल की बीमारियों से रोकथाम करते हैं। दमा जिसमें कफ निकलता हो उसमें अंजीर खाना लाभकारी है। इससे कफ बाहर आ जाता है तथा रोगी को शीघ्र ही आराम मिलता है। अंजीर का सेवन करने से सूखी खांसी दूर हो जाती है। हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए सबसे आवश्यक तत्व कैल्शियम होता है, जो कि अंजीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अंजीर के सेवन करने से ऑस्टियोपोरोसिस और हड्डियों से जुड़ी समस्याओं से बचा जा सकता है। अंजीर के पौधे से दूध निकालकर उस दूध में रुई भिगोकर सड़ने वाले दांतों के नीचे रखने से दांतों के कीड़े नष्ट होते हैं तथा दांतों का दर्द मिट जाता है। बादाम और छुआरे के साथ अंजीर को खाने से दाद, खाज, खुजली और चमड़ी के सारे रोग ठीक हो जाते हैं। शारीरिक दुर्बलता दूर करने के लिए ताज़े अंजीर का सेवन किया जा सकता है। साथ ही साथ सूखे अंजीर का सेवन दूध के साथ करने पर शारीरिक दुर्बलता को जल्द ही दूर किया जा सकता है। अंजीर का रस मुंह के छालों पर लगाने से काफ़ी आराम मिलता है। Okay friends, thanks for watching this video.